प्रारंभिक वैदिक काल संबंधी इतिहास की जानकारी कब प्राप्त हुई प्रारंभिक वैदिक काल संबंधी इतिहास की जानकारी प्राप्त हुई थी वो पंद्रा सो इसापूर से लेकर एक हजार इसापूर के बीच में हुई थी ठेक फिर आजाएंगे देखिए हमारा अगला कोशन क्या कर रहा है कि वैदिक धर्म के प्रमुख देवता जो इंद् आगनी और सोम इस्तुतिक के गरंथा में की गई है कि इन तीनों देवताहों की जो इस्तुतिया इनकी आराधना जो प्राथना की गई है वो किसे गरंथ में मिलता है तो याद रेखिए कि वो मिलता है रिग वेद में और रिग वेद दिखे हैं ऑप्शन नमबर B में तो हमारे हम बी नमबर राइट अंसर हो जाएगा आपको जाएगा रहना है कि वैदिक धर्म के प्रमुक देवता इंद्र अगनी सोम की जो इस्तुतिया उनकी पूजा प्रा रहना है कि जैन धर्म में वर्दमान सहित कुल 24 तीर्थकर हुए हैं फिर देखिए आज आएंगे हमारा अगला कुछ न क्या रहा है कि जैन धर्म में किसकी मानेता मिली जो जैन धर्म है उसमें किसकी मानेता मिली जिसने व्यापार और वारणी जो को बढ़ावा दिया तो मुनाफा एवम सूध खोरी की बाद दिखिये है option number A में तो हमारा A number item सुर जागा आपको यार रखना है कि जैन धर्म में मुनाफा एवम सूध खोरी की जो माननेता थी इसी के वज़ा से वहाँ व्यापार और वाड़ी जुको उसने बढ़ावा दिया तो याद रखेगा जिस धर्म में किस धर्म में दुख निवारण व मोक्ष प्राप्ति के लिए अस्टांग मार्ग को प्रदिपादित किया गया है तो याद रखेगा जिस धर्म में दुख निवारण मतलब दुख शेच छुटकारा पाने के लिए या मोक्ष प्राप्ति के लिए अस्टांग मार्ग जितका प्रतिपादिन जिसमें किया गया है वो है आपका बौध धर्म और बौध धर्म की बात देखिया है ऑप्शन नमबर डी में तुमारे है दी नमबर राइट अंसर हो जागा ऐसे याद रखेगा कि आस्टांग मार्ग को प्रतिपादिन किया गया है कहां किया गया है बौध धर्में किसलिए किया गया है दुख निवारण और मोक्ष प्राप्ति के लिए ठीक फिर आजाएंगे देखिये हमारा अगला क्वेशन के अगर है कि कौन सा भाग इस्तूप नहीं है तो कौन सा भाग इसमें इस्तूप नहीं है तो याद रखेगा जो भाग इस्तूप का नहीं है वह है आपका गर्भिग्री है और गर्भिग्री ही देखे आप्षिन नमबर हमारा एह बी में तुम्हारा बी नमबर राइट है तौर ज़िए आपको जा रखना है कि वह भाग जो इस्टूप का नहीं है वह है गर्भिग्री अगर यही कुशन होता कि कौन कौन से राज में अवस्थित है जो सांची का स्थूप है वो कहां प्याकिस राज में मौझूद है तो याद रहेंगे हमारा अगला कोशन के रहें कि इस तूपों के चित्रों में रिक्त अस्थान किस चीज का प्रतीक है तो याद रहेंगे हमारा अगला कोशन के रहें कि प्रारंभिक भारती मूर्थी काला जो प्रारंभिक भारती मूर्थी काला जो थी जिसे यूरोपिय द्वारा उतकरिष्ट माना गया था वो कौन से थी तो कह रहा है कि जो प्रारंभिक भारती मूर्थी कला होते जिसे यूरूपियो यूरूपियन लोगों ने भी बहुत उत्कृष्ट कला माना था उसे वो कौन से थी याद रखेंगे वो जो कलाएं थी वो थी यूनानी कला और यूनानी कला देखिया है उप्शन नमबर C में आपको याद रखना है कि प्रारंभिक भारती मूर्थी कला जिसे यूरूपियो दोरा उत्कृष्ट माना गया था वह यूनानी कला थी फिदिखे आ जाएंगे हमारा अगला कोशिन क्या करा है कि वैदिक धर्म में उपासना का सर्वस्रेष्ट माध्यम क्या था तो याद वैदिक धर्म में उपासना का जो सर्वस्रेष्ट माध्यम था वो यग्य करना माना जाता था फिदि कि आजएंगे हमारा अगला कोशिन क्या करा है कि जैन धर्म द्वारा किस प्रकार संपूर्ण भारती चिंतन परंपरा को प्रभावित किया गया तो याद रखेगा जैन धर्म के द्वारा अहिंसा के सिध्धान्त के द्वारा संपूर्ण भारती चिंतन परंपरा को प्रभावित किया गया था फिर आ जाएंगे हमारा अगला कोशन क्या कर रहा है कि जैन गरंतों में किन भाशाओं का उपियोग किया गया है तो याद रखेगा जैन गरंतों में प्राकृति और संस्कृत और तमिल इन तीन भाशाओं का उपियोग किया गया है फिर आ जाएंगे हमारा अगला कोशन कह रहा है कि निमने में से किन देशों में बुद्ध के संदेशों तथा विचारों का प्रशार हुआ तो दिखिए जो भी यहां दिया भूटान पाकिस्तान अफगानिस्तान और यह सभी करें कि बुद्ध के संदेशों तथा विचारों का जो प्रशार हुआ था भूटान पाकिस्तान अफगानिस्तान इस सभी अस्तानों पर हुआ था फिर आजाएंगे देखिए हमारा अगला कुशन का कह रहा है कि महत्मा बुद्ध को किन प्रतीकों द्वारा दर्शाया गया है तो याद रखी का महत्मा बुद्ध को जिन प्रतीकों द्वारा दर्शाया गया है वह प्रतीक है रिक्त अस्थान इस्तूप और धर्म चक्र इन आगला कुशन क्या कर रहा कि महत्मा बुद्ध के संपूर्ण उपदेशों का आधार क्या है life when प्रतितियस मुद्पाद जो है यह महत्मा बुद्ध के संपूर्ण उपदेश का आधार है और यह दिखिए है option number C में तो हमारे यहाँ पर C number right answer हो जाएगा आपको याद है महात्मा बुद्ध के संपूर्ण सिक्षावा उपदेश का उपदेशों का जो आधार है वो है प्रतित्यस मुत्पाद ठेक फिर आजाएंगे देखे हमारा अगला question क्या कर रहा है कि थेरी इस्त्रियों के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है option दिखे क्या कर रहा है कि वे इस्त्रियां जो बौध संग में प्रवेश कर भिचुणी बन गई उन्हें थेरी इस्त्रियां कहा जाता था या फिर वे इस्त्रियां जो धम की उपदेशिकाएं थी उन्हें बो यहाँ राइटांस वाल याद रखीगा थेरी इस्त्रियां जो थी किसे कहा जाता था वे इस्त्रियां जो बहुत संघ में प्रवेश कर भिछुनी बन जाती थी या फिर वे इस्त्रियां जो धम की उपदेशिगाएं भीगवा करती थी इन डोनों को ही हम क्या बोलते थे थेरी इस्त्रियां बोला जाता था ठेक फिर आज आएंगे देखिए हमारा अगला कोशन क्या कह रहा है कि किस भगवान की प्रतिकृति को लिंग के रूप में पूजा जाता था तो याद रहेगा वह भगवान जिनके प्रतिकृति के दिखिये हैं option number B में तुमारे हाफे B number है राइट आंसर हो जाएगा फिदिखे आ जाएंगे हमारा अगला question करहा कि बुद्ध को ग्यान प्राप्ति किस अस्थान पर हुई थी तो याद रहेगा बुद्ध को जो ग्यान के प्राप्ति हुई थी वो हुई थी बौध गया में और बौध गया देखिये option number D में तुमारे हाफे D number right answer हो जाएगा आपको जाएगा बुद्ध को जो ग्यान के प्राप्त हुई थी वो बौध गया में हुई थी तो याद रहेगा वह बौध ग्रन्थ जिसके अनुसार अशोक ने प्रतेक महतपूर्ण शहर में इस्तूप बनाने का आदेश दिया था प्राप्त हमारे हाफे C number right answer हो जाएगा सांची स्टूप का निर्माल किसके द्वारा किया गया था तो याद रहेंगे सांची के इस्टूप की प्रमुख विसेस्ताओं के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है तो यहाँ चार बाते बताई गई है इने में से तीन कोई क्या है यहाँ पे गलत है और कोई एक जो है में सही है इसमें और सही कौन सा है में यह जानना है पहला option क्या कह रहा है कि यह एक अर्ध गोलाकार गुंबद है option B कह रहा है यह एक पत्थर की एक बड़ी बाड से घिरा हुआ है यह फिर option C में है सांची के इस तूप में कई कहानियों का चित्रांकित चिंत्रांकन किया गया है यह 3 option और option D कह रहा है उप्रोग सभी तो याद रहीगा यह सारे ही option हमारे क्या है सही है इसलिए option number D हमारे यहाँ पर क्या हो जागा राइट आंसर हो जागा याद रहीगा सांची के इस तूप की जो प्रमुक विसेस्ताएं है वो पहला क्या है यह एक अर्ध गोलाकार गुंबद है दूसरा क्या है यह पत्थर की एक बड़ी बाड से घीरा हुआ है और तीसरा क्या है सांची के स्थूप में कई कहानियों का चिंतरांकन किया गया है ये भी क्या है ऑप्शन सही है इसलिए हमारा ऑप्शन जो डुद्धी होगा हम डी नंबर ऑप्शन को यहाँ पे क्लिक कर देंगे हमारे सभी ऑप्शन क्या है सही है ठेक फिर आजाएंगे द तो याद रखी कि प्रारंभिक मंदिरों की जो विशेस्ता नहीं होती थी शुरू में वो थी मंदिर जो होते थी इसका जो गुंबदकार जो आकरिती होती ये शुरू-शुरू में नहीं बने होते थी बाद में बनना शुरू हो गए शुरू आत में क्या था मंदिर गुंब सही हो जाता दूसरा भी कि प्रारंभ में एक कमरा बना होता था जिसे गर्भगर कहा जाता था और दूसरा इसकी विशेस्ता पहाड़ीयों को काट कर तथा खोखला बना कर कृतिम गुफाओं के रूप में किया जाता था मंदिरू का निर्मान ये भी क्या ये शुरुआत में सुमेलित नहीं है इसका मतलब कि यहां कोई johin होगे और कोई एक Option जहोगा वो गलत होगा दिखे पहला option कहे रहा है कि बौध धर्म के त्रीरतन तो बौध धर्म के जो त्रीरतन है वो कौन है एक तो हो गया आपका बुद्ध हो गया संग हो गया ये तो बिल्कुल सही है कि बौध धर्म के जो त्रीरतन है बुद्ध संग और धर्म है ये हमारा बिल्कुल सुमेली थे तेकर यह सही ऑगया खिसे भूई धर्म का महत्पूर्ण गृंद्ट जो है वह तर्इपिटक है तो यह भी हमारा क्या है सही कि ज़िए द्धन का जो महत्मूर्ण ग्रंथ है वो त्रिपिटक ही माना जाता है फिर दिखे आया है question number option number three में आया है c में महत्मा बुद्ध की सिख्षाएं जो है किसमें मिलती है वीनाय पिटक में तो ये गलत है याद रहेगा त्रिपिटक तीन है और कॉन कॉन सैं वीनाय पिटक, सुद्ध पिटक और अभिधम पिटक, वीनाय पिटक में याद रखेगा अनुसासंग, इसको अनुसासंग की टोकरी भी बोला जाता है इसमें नियम कानून बताये गहें एक भीक्षणी जो बहुत संंग में जो सामिल होते है उनको अ हमारा यह option यहाँ पर क्या है गलत है और देखें महायान जो कहा 2 की मूर्थ यो की पूजा करता है तो यह महायान बोधिसत्व की मूर्थ यो की पूजा ये भी किया है मरा option सही है थोड़ा सा यहां पर हम discuss करेंगे किसके बारे में वीनाय पिटक के बारे में वीनाय पिटक जो तीन पिटक होते हैं इसके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए आप और इसमें भेक्षू हो गए भेक्षुनी हो गए आधि के लिए नियम कानुन बनाए गए हैं कि कैसे किसको जीवन निवराह अपना करना है कैसे नहीं यह किसमें मिलता है वीनय पिटक में ठेक फिदिखे सेकंड नमर पाता है सुत्थ पिटक में बुद्ध की सिक्षाएं हमे में क्या है धर्म और उसके क्रिया कलापों की व्याक्या इसमें की गई थी कैसे पंडिताओ धंग से जैसे पंडित लोग करते हैं यह धर्म की व्याक्या करते हैं माली जी के सनातन धर्में उसी प्रकार से बहुत धर्म में भी जो पंडिताओ धंग से उसके क्रिया कलाप कै कैसे करने हैं कैसे नहीं इसका जो पूरा जिक्र मिलता है यह मिलता है आपका अभिधम पिटक में ठेक यह सारी चीज़े आपको क्लियर हो गई होंगी कि त्रिपिटक तीन हैं वीनै पिटक सुथ पिटक अभिधम पिटक और तीनों में क्या-क्या बाते मिलते हैं यह आपको ठीद Dutch को किसने ग्रंथों के रूप में संकलिक किया था ति या अगला महत्मा बुद्ध के व्यवहारी ज्यान को जिन्होंने ग्रंथों के रूप में संक्लित किया था वे थे आनंद और उपाली और आनंद और उपाली दिखिया है आप्शन नमबर A में आया है तो हमारा यहाँ पे A नमबर यहाँ पे राइट अंसर हो जाएगा आपको याद आपको याद रहर कि बौऑध धर्मी के प्रचार प्रसार में जिसका स्बसे जाधा खतल रहा विशेश महतल रहा वह राज की संरुक्ष करह कि निम्न में से कौन सा एक सही सुमेली था इसको अनला तीन गलत है कोई एक ही है जो हमारा इसमें आप्शन सही है अब इसमें क्या है तो अब देख लेते हैं एक एक आप्शन को हमारा देखे पहला आप्शन क्या कह रहा है कि मदरास यहां कह रहा है कि 1814 में मदरास की अस्थापना तो याद रखेगा 1814 में मदरास की अस्थापना नहीं की गई थी यह बिल्कुल ऑप्शन गलत है हाँ अगर यह कुशना था कब की गई थी यह किया गया था 1649 में किया गया थै तो मदरास के स्थापना कब हुई थी 1649 में की गई थी और इसमें दिया है 1814 थी यह हमारा option वैसे ही गलत हो गया फिर दिखे आया है सेकेंड नमबर में 1834 को क्या है गनिंगम द्वारा सारनाथ के स्थोपों की चानबीन की गई थी तो हाँ यह बिलकूल option हमारा क्या है राइट है फिर कहरा है कि कलकत्ता की स्थापना कब हुई थी 1851 को कलकत्ता की स्थापना की गई थी तो यह भी option हमारा क्या है गलत है कलकत्ता की जो स्थापना की गई थी वो की गई थी आपको 1686 में 1686 में की गई थी इसलिए ये भी option हमारा गलत है और ये भी हमारा क्या है option गलत है conservation manual का precaution भी 1930 में नहीं किया गया था इसका हमारा जो सही answer होगा वो कौन सा एक ही है वो है option number बी तो हमारे यहाँ बी number यहाँ पर right answer कर देंगा अगर यही question इस तरह से भी घूमा करा सकता है कि मदरास के स्थापना कब हुई थी तो आपको याद रखना है कि मदरास के स्थापना हुई थी 1649 को अगर आता कलकत्ता के स्थापना कब हुई थी तो कलकत्ता की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1686 को ये भी आपको याद रखना है अब आ जाते हैं अपने अगले कुश्चन में देखिए हमारा अगला कुश्चन क्या कर रहा है कि सांची का इस्तूप किस राज्य में इस्थित है तो याद रहिए कि सांची का जो इस्तूप है वो मध्य प्रदेश में इस्थित है मध्य प्रदेश दिखिया है ऑप्शन नमबर C में तो हमारा C नमबर राइट अंसर हो जाएगा वो है साची का स्थूप और साची की स्थूप की बात आई है option number A में तो हमारा A number यहाँ पर write answer हो जाएगा और देखे आज का हमारा last question है question कर रहा है कि निम्न में से कौन सा कथा नवीन हिंदू धर्म के बारे में असत्य है मतलब जो नवीन जो भारती हिंदू धर्म जो है इसमें कौन सी बात असत्य बोली गई है कौन सी बात लागू नहीं की जाती इसमें नहीं की जा सकती देखे option A में क्या दिया है कि नवीन हिंदू धर्म जो है सरल तथा सहज उपासना पध्धती पर आधारित था ति बिल्कुल हमारा option क्या है सही है कि हिंदू धर्म है बहुत ही सरल बहुत ही उसका जो पूजा प्रातना या आराधना करने का जो भी तरीके हो बहुत ही आसान है ठेक ति यह तो बिल्कुल सही है option फिर कह रहा है कि अब वैदिक यग्यों के अस्तान पर भक्ति आराधना पर महत्पूर्ण हो गई जो वैदिक यग्यों के बजाए अब भक्ति आराधना पर क्या हो गया है आधारित हो गया है आराधना महत्पूर्ण हो गई है यग्यों के बजाए ति ये भी देखा जाये बिल्कुल सही है ठेक फिर तीसरा कह रहा है कि अब सभी वर्गों को हिं सथ्य नहीं है.. सबस्क्राइब करें.. तो में भी आपको यहां वन वाइवन सारे कुश्शन समझ में आ गहा होँगे... अगर सारे चीज़ चीज़ समझ में आ रहें.. तो प्लीज वीडियो को लाइक है.. आपने चनल को इता पार को सबस्क्राइब.. Thank you.